नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप आपका स्वागत करता हूं Digital Marketing Mates चैनल में। आज जो हमारी इस वीडियो का टॉपिक है, किस तरीके से आप पेड कैंपेन चला सकते हैं जिससे आपके इंस्टाग्राम फॉलोअर बढ़ जाएंगे। सो नॉर्मली आपको कोई डायरेक्ट पेड कैंपेन नहीं मिलता, बट इस वीडियो को आप एंड तक देखिए, मैं आपको एक सॉल्यूशन बताऊंगा जो आप पेड कैंपेन चलाएंगे अगर इंस्टाग्राम पे, सो आपके इंस्टाग्राम फॉलोअर डेफिनेटली बढ़ेंगे। पहले कैंपेन हम क्रिएट करेंगे मोबाइल ऐप से, जहां पे मैं लॉगिन हूं अपने इंस्टाग्राम अकाउंट में। सेकंड जो हम कैंपेन क्रिएट करेंगे वो डायरेक्टली laptop से करेंगे, जहां पे मेरा इंस्टाग्राम जो अकाउंट है वह कनेक्टेड है फेसबुक पेज से। तो वहां से आप किस तरीके से कैंपेन क्रिएट कर सकते हैं और चांसेस होंगे कि आपके इंस्टाग्राम फॉलोअर वहां से इंक्रीज हों। सो, दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फेसबुक पेज को ओपन करना है। इस कैंपेन में हम करने वाले क्या हैं, हम Instagram profile visit campaign create करेंगे और डायरेक्टली यूज़र अगर हमारी ऐड पे क्लिक करेगा तो हमारी इंस्टाग्राम प्रोफाइल पे आ जाएगा। तो चांसेस वुड बी मोर कि वो हमें डायरेक्टली आपके जो अकाउंट को फॉलो करे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ से स्विच कर लेना ताकि हमारे पास जो हम एडवर्टाइजिंग के जो और ऑप्शंस होते हैं, फीचर टूल्स होते हैं, वो आपको मिले। उसके बाद आपको लेफ्ट साइड से जो एड सेंटर पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे जो ऑप्शन मिल रहा है एडवर्टाइज, आपको इस पर क्लिक करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है बूस्ट एंड इंस्टाग्राम पोस्ट का, आपको इसको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको जो भी आपने इंस्टाग्राम पे पोस्ट किए हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, उनको डेट वाइज वो पब्लिश हैं। अगर फेसबुक पे देखना चाहते हैं तो फेसबुक पे आप देख सकते हैं, बट इस पर्टिकुलर वीडियो में हम इंस्टाग्राम का पोस्ट बूस्ट करेंगे। तो मैं वापस इंस्टाग्राम को सिलेक्ट करता हूँ और एग्जांपल के लिए हम जो नाइनटीन्थ मई का पोस्ट है उसको सिलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो बूस्ट पोस्ट का ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। आपको सबसे पहले ये चेक करना है कि जो आपका एड अकाउंट सिलेक्टेड है, क्या आप उसी एड अकाउंट से एड रन करना चाहते हैं जो आपका बैलेंस डिडक्ट होगा या जो आपने पेमेंट मेथड सिलेक्ट किया है। तो अगर आपके मल्टीपल एड अकाउंट है तो यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे क्लिक करके आप अपना जो सही एड अकाउंट को सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर ऑप्शन मिलता है आपको गोल का। अगर ये ऑटोमेटिक है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि जैसे यहाँ पे क्या है, हमारा एक पर्टिकुलर गोल होगा, हम गेट मोर इंगेजमेंट चाहते हैं, ठीक है, तो यहाँ से हम डायरेक्टली उसको सिलेक्ट कर लेंगे। और आ, लेकिन जो ये हम ऐड के लिए क्या चाहते हैं, गेट मोर प्रोफाइल विजिट। हम चाहते हैं कि यूज़र हमारी प्रोफाइल को विजिट करें, तभी तो वो फॉलो करेंगे हमें। साथ ही में होगा क्या, जो मेटा उन लोगों को हमारी ऐड ज़्यादा दिखाएगा जो जिनका चांस होगा कि वो जो इंस्टाग्राम प्रोफाइल को विजिट करें। सो यहाँ से हम सेकंड को सिलेक्ट करते हैं। अगर हम इंगेजमेंट चाहते तो हम गेट मोर इंगेजमेंट करते, अगर हम अपनी वेबसाइट को प्रमोट कर रहे होते तो हम गेट मोर वेबसाइट विजिटर को सिलेक्ट करते। अगर हम चाहते हैं कि हमारा को directly user Instagram, Facebook Messenger या व्हाट्सएप ऐड चलाएं, सो हम यहाँ से फिर फोर्थ ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं। तो यहाँ से मैं सेकंड ऑप्शन को सिलेक्ट करके सेव पे क्लिक करता हूँ।
सेकंड यहाँ पे ना क्रिएटिव जो एडवांटेज क्रिएटिव का ऑप्शन होता है, अगर आप चाहते हैं फेसबुक डेटा ऑटोमेटिकली ही आपके जो क्रिएटिव है उसमें कुछ चेंज करके जो डिफरेंट वेरिएशन ऑफ पीपल को दिखाए, जिससे आपकी परफॉर्मेंस इंप्रूव हो सकती है, तो आप इस ऑप्शन को यहाँ से सिलेक्ट रहने दे सकते हैं। लेकिन अगर आप काफ़ी सिलेक्टिव हैं अपने क्रिएटिव के लिए, आप चाहते नहीं फेसबुक कुछ भी चेंज करे उसमें, तो यहाँ से आप इसको ऑफ कर सकते हैं। हमने यहाँ पे जो अब जो हमारा गेट मोर प्रोफाइल विजिट हमने जैसे ही गोल सेलेक्ट किया, आप देख सकते हैं जो बटन है यहाँ पे वो डायरेक्टली विजिट instagram profile मिल गया है, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ से गोल सेलेक्ट, यहाँ से अगर हम इसको चेंज करेंगे तो यहाँ पे आपके पास डिफरेंट बटन के ऑप्शंस आएंगे, बट जो हमारा गोल है ये पर्टिकुलर, इसमें एक ही बटन होगा विजिट instagram profile. इसमें होगा क्या कि जैसे हमारी एड शो करेगी यूज़र को, तो डायरेक्टली यहाँ पे विजिट instagram profile का ऑप्शन है, यूज़र इस पर क्लिक करेगा, डायरेक्टली हमारी प्रोफाइल पे जाएगा। चांसेस होंगे कि वो हमारी प्रोफाइल अगर उसको लगी उसके रेलेवेंट है वो हमें फॉलो करे, बिकॉज इंस्टाग्राम में कोई directly like Facebook page like एक जैसे कैंपेन हो सकता है, बट इंस्टाग्राम में कोई फॉलोअर कैंपेन नहीं है। तो एक यही कैंपेन है जिससे आपको फॉलोअर आप गेन कर सकते हैं। और ऑलरेडी मैं अपने मल्टीपल अकाउंट में इस कैंपेन को रन कर रहा हूं और यहाँ से फॉलोअर ऐड होते हैं। तो तभी मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट कर रहा हूँ, अगर आप चाहते हैं फॉलोअर ऐड करना और आप जेन्युइन फॉलोअर्स चाहते हैं तो आपको ये कैंपेन रन करना चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है स्पेशल एड कैटेगरी का। अगर आप यहाँ पे credit, employment, housing, social issue, election, politics पे काम कर रहे हैं, सो आपको यहाँ से इसको ऑन करना है, अदरवाइज इसको यहाँ से आप ऑफ रहने दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ऑडियंस का सेक्शन है। अगर आप चाहते हैं कि आप you know आप देख सकते हैं यहाँ पे people you choose through targeting, हमने इसको सिलेक्ट किया, तो उसके बाद यहाँ पे आपको एडिट पे क्लिक करना है और आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे ऑडियंस क्रिएट करनी है। दोस्तों मैं ऑडियंस टारगेटिंग के ऊपर काफ़ी डिटेल वीडियो क्रिएट कर चुका हूँ, जिसमें मैंने कवर किया है कि इंटरेस्ट, बिहेवियर और डेमोग्राफी के बेस पे किस तरीके से आप टारगेटिंग कर सकते हैं। तो उसका लिंक मैं वीडियो के टॉप राइट में देता हूँ, आप जाके देख सकते हैं। सो यहाँ से मैं इसको क्लोज करता हूँ, कंफर्म। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास ड्यूरेशन का ऑप्शन है कि कितने दिन तक हम इस ऐड को रन करना चाहते हैं, और साथ ही में यहाँ पे आपको ना आपका जो एस्टिमेट डेली रिजल्ट है वो भी शो करेगा। तो यहाँ पे एग्जांपल के लिए अगर हम इसको सिर्फ थ्री डेज़ के लिए रन करना चाहते हैं तो यहाँ से हम इसको थ्री डेज़ कर देंगे, और आपका जो एंड डेट अब हो गया है यहाँ पे 28 मई। बट यहाँ पे आपको जो मेटा सजेस्ट करता है कि एटलीस्ट आप इसको चार दिन रन, आपको ऐड रन करना चाहिए। तो अगर हम फोर डेज़ करते हैं तो यहाँ पे हमारा एंड डेट हो गया ट्वेंटी नाइन्थ में। और जो बजट है ये आपका टोटल बजट है, ये पर डे बजट नहीं है। और इस बजट के अकॉर्डिंग आपकी जो पर डे रीच होगी वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, बिकॉज ये एक एस्टिमेट फिगर है। फिर आपके पास यहाँ प्लेसमेंट का ऑप्शन होता है। अगर आप चाहते हैं कि जो मेटा डायरेक्टली प्लेसमेंट को सिलेक्ट करे तो आप यहाँ से इसको ऑन रहने दे सकते हैं, अदरवाइज इसको आप ऑफ कर सकते हैं और फिर आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। बिकॉज यहाँ पे आप देखिए कि आपकी जो ऐड है वो इंस्टाग्राम और फेसबुक वो दोनों प्लेटफॉर्म पे चलेंगी। डायरेक्टली यूज़र क्या करेगा, अगर फेसबुक से भी आपकी ऐड पे क्लिक करेगा वो आपकी इंस्टा प्रोफाइल पे डायरेक्ट हो जाएगा। लेकिन अब अगर मैं नहीं चाहता कि फेसबुक पे मेरी ऐड बिल्कुल शो करें, सिर्फ इंस्टाग्राम पे करें और यूज़र जैसे उस पर क्लिक करे तो हमारी प्रोफाइल विजिट करे, तो यहाँ से आप फेसबुक को रिमूव कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे जो आपका पेमेंट मेथड है वो आप चेक कर सकते हैं। आपको ये सारे स्टेप्स लेने, उसके बाद आपको यहाँ पे बूस्ट पोस्ट नाउ पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे जो आपकी ये कैंपेन है ये क्रिएट हो जाएगी। तो मैं जैसे यहाँ पे बूस्ट पोस्ट नाउ पे क्लिक करता हूँ तो ये जो हमारी कैंपेन है अब ये क्रिएट हो गई। इसको हम एड सेंटर में देख सकते हैं। साथ ही में जो हमारा कनेक्टेड एड अकाउंट में उसमें भी हम इस कैंपेन को चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसकी आप समरी देख सकते हैं, your ad is being created. आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी रिव्यू में है, जो हमारा टोटल बजट क्या है जो हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया है, कितना इस पर टैक्स रहेगा, टोटल अमाउंट क्या रहेगा, ये पूरा आपको समरी मिलती है। यहीं से आप डायरेक्टली एड सेंटर में जाके भी चेक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। सो वापस से हम एड सेंटर में आ गए। यहीं से हमने एडवर्टाइज पे क्लिक करके हमें ऑप्शन मिला था। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी जो एड है वो इन रिव्यू है। तो ये आप जो हमने यहाँ पे अगर व्यू डिटेल आप देखना चाहते हैं, अगर मैं व्यू डिटेल पे क्लिक करता हूँ, सो जो भी आपकी कैंपेन की परफॉर्मेंस होगी, जैसे हमारी जब एड रन हो जाएगी तो वो आपको यहाँ पे शो करेगी। ठीक है, यहाँ पे आप स्टेटस देख सकते हैं, अभी ये इन रिव्यू है, क्या आपने गोल सेलेक्ट किया, तो पूरा आपको यहाँ पे फिर से ऑप्शन मिल रहे हैं कि मतलब कुछ आप चेंज करना चाहते हैं, आपका कार्ड कौन सा है। अगर जैसे यहाँ पे मैं एडिट ऐड पे क्लिक करता हूँ तो फिर से मैं अपनी जो ऐड है उसमें कुछ एडिट करना चाहता हूँ लोकेशन में या ऑडियंस में, तो वो मैं यहाँ से कर सकता हूँ। आप देख सकते हैं ये मेरा जो कनेक्टेड एड अकाउंट है, अभी हम मेटा एड मैनेजर में हैं और जो हमने पोस्ट क्रिएट किया वो यहाँ पे हमें एज अ कैंपेन शो कर रहा है। तो बजट हमने 575 रखा तो वो यहाँ पे शो कर रहा है। साथ ही में आप यहाँ पे जो भी रिजल्ट है जब कैंपेन रन होगी वो देख सकते हैं और यहाँ पे आप इसको एंड डेट भी चेक कर सकते हैं। अब मैं आपको एक कैंपेन क्रिएट करके दिखाता हूँ कि आप डायरेक्टली अपने मोबाइल फ़ोन से किस तरीके से एक जो हमारा विजिट instagram प्रोफाइल कैंपेन है वो क्रिएट कर सकते हैं।
आपको सबसे पहले अपनी जो इंस्टाग्राम आपकी प्रोफाइल है उसमें आपको लॉगिन करना है और उसके बाद अगर जो भी आप पोस्ट को बूस्ट करना चाहते हैं उसको आपको सिलेक्ट करना है। तो मैं जैसे इस पोस्ट को सिलेक्ट करता हूँ, आपको उसके बाद ऑप्शन मिलता है यहाँ पे बूस्ट पोस्ट का, आपको इसको क्लिक करना है। आपको यहाँ पे ना आप गोल को सिलेक्ट करना है। तो आप देख सकते हैं सबसे पहला ही ऑप्शन मिलता है आपको मोर प्रोफाइल विजिट। तो हम इसी को यहाँ पे सिलेक्ट करना चाहते हैं बिकॉज इससे क्या होगा कि यूज़र हमारी प्रोफाइल पे आएगा और चांसेस होंगे वो हमें फॉलो करे, बिकॉज हमारा एंड जो ऑब्जेक्टिव यही है कि हमें जो एक यूज़र है वो हमारी प्रोफाइल विजिट करके फॉलो करे, बिकॉज इंस्टाग्राम में कोई डायरेक्ट ऐसा फॉलोअर का कैंपेन अभी नहीं है। अगर आप चाहते हैं प्रोफाइल विजिट कराना तो आपके पास ये सारे कॉल टू एक्शंस आ जाते हैं, लेकिन वो हम इस वीडियो में क्रिएट नहीं करेंगे। अगर आप व्हाट्सएप कैंपेन रन करना चाहते हैं तो आपके पास ये ऑप्शन है कि आप डायरेक्टली यहाँ पे मोर मैसेजेस को सिलेक्ट करें, बट इस वीडियो के लिए हम सिलेक्ट करेंगे मोर प्रोफाइल विजिट को। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
आपको डिफाइन योर ऑडियंस का ऑप्शन आता है। अगर आप इसको ऑटोमेटिक रहने देना चाहते हैं कि इंस्टाग्राम टारगेट करे लोगों को जो आपके फॉलोअर के जैसे हैं, तो यहाँ से आप इसको ऑटोमेटिक रहने दे सकते हैं। या आपने कोई ऑडियंस अगर क्रिएट की तो आप देख सकते हैं वो आपको यहाँ पे शो करेगी। अगर एक ऑडियंस बिल्कुल आप स्क्रैच से क्रिएट करना चाहते हैं तो क्रिएट योर ओन आपके पास यहाँ ऑप्शन, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से अपना ऑडियंस का एक नेम, लोकेशन, इंटरेस्ट पे अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहीं पे आप सर्च करके एक अपना जो ऑडियंस क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे इसको जस्ट ऑटोमेटिक पे रहने देता हूँ, हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। फिर आपके पास यहाँ पे ऑप्शन आता है ड्यूरेशन का कि आपका जो क्या बजट रहेगा डेली का। लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान देना, ये यहाँ पे डेली बजट है। जब हमने laptop से क्रिएट किया तो वहाँ पे हमारे पास टोटल बजट था। तो यहाँ से आपको क्या करना है, अपना डेली बजट सेलेक्ट करना है और यहाँ से आपको अपनी जो ड्यूरेशन है उसको आपको सिलेक्ट करना है कि मैं चाहता हूँ मेरी ऐड ये तीन दिन चले, तो यहाँ से हमने थ्री सेलेक्ट किया और मेरा पर डे का बजट एग्जांपल के लिए यहाँ पे हम चाहते हैं कि थ्री हंड्रेड के थ्री हंड्रेड हो, तो यहाँ से हम इसको थ्री हंड्रेड के सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे three hundred thirty three daily select हुआ है। और अगर आप चाहते हैं ये ऐड कंटिन्यू चलता रहे जब तक आप इसको मैनुअली पॉज ना करें, तो यहाँ से आपके पास ऑप्शन आएगा, आप इसको कंटिन्यूस बेसिस पे सिर्फ आपको अपना डेली बजट सेलेक्ट करना है और आपकी ऐड ये डेली बेसिस पे रन होगी। अगर आप इसका डिसीजन लेते हैं उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और फिर आपको अपनी जो ऐड है उसको रिव्यू करना है। आप गोल देख सकते हैं, ऑडियंस देख सकते हैं, आपका बजट, जो आपका पेमेंट मेथड है वो आपको यहाँ पे शो करेगा। साथ ही में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो आपका जितना भी हमारा स्पेंड होगा वो आपको यहाँ पे शो करेगा कि जो आपका टोटल आपका जो स्पेंड है वो कितना है। बिकॉज यहाँ पे हमने क्या किया है, यहाँ पे हमने डेली बजट रखा 83, तो यहाँ पे हमें सिर्फ ये 97 दिखा रहा है। अगर लेकिन अगर हम यहाँ पे ड्यूरेशन रखते तो जो हमारा टोटल बजट पे टैक्स होता है वो हमें पूरा शो करता है। जैसे मैं यहाँ पे बूस्ट पोस्ट पे क्लिक कर दूंगा तो ये मेरी कैंपेन क्रिएट हो जाएगी।
दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आएगा किस तरीके से आप क्रिएट कर सकते हैं mobile डिवाइस से या laptop से इंस्टाग्राम में विजिट प्रोफाइल कैंपेन को। बिकॉज अभी क्या है कि फेसबुक में जैसे आप देख सकते हैं, अगर मेटा में जाके हम इंगेजमेंट अगर अपने जो ऑब्जेक्टिव को सिलेक्ट करते हैं तो हमें ऑप्शन मिलता है फेसबुक पेज का, जिसमें जो हमारा परफॉर्मेंस गोल होता है maximise number of page like, इसके ऊपर हम इसको जो हम ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, जब हमारी कैंपेन रन करती है तो हमें पेज जो लाइक है एज अ हमारा वो एक केपीआई होता है, रिजल्ट होता है। बट अनफॉर्चुनेटली अभी इंस्टाग्राम में ऐसा कोई डायरेक्ट कैंपेन नहीं है कि जिसमें अगर आपने चला तो डायरेक्टली आपके फॉलोअर बढ़ने स्टार्ट हो जाएंगे। फ्यूचर में आ सकता है बट अभी नहीं है। तो इसी वजह से मैंने आपको ये बताया कि अगर आप ये कैंपेन चलाते हैं तो आपको इंस्टाग्राम पे आपके फॉलोअर बढ़ते हैं, बिकॉज ऑलरेडी मैं रन कर रहा हूँ, तभी मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बताया। फ्यूचर में आता है डायरेक्टली कैंपेन, आप क्रिएट कर सकते हैं। जब तक नहीं है आप व्यू प्रोफाइल जो ये कैंपेन है इसको आप रन करें और यहाँ से आपको एक जो अच्छे फॉलोअर हैं वो आपके इंक्रीज होने स्टार्ट हो जाएंगे आपके instagram प्रोफाइल पे। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching.